व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने वाले हैं Ram Mandhir में parvesh karte hi bhavuk hue Modi ji. Video भाई देखते हैं पूरी। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। बहुत खुशी का पर्व है, आज प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है भाई। हैप्पी दीपावली कहूंगा मैं तो आप सबको। तो देखते हैं पूरी वीडियो। चैनल में तो प्लीज सब्सक्राइब, वीडियो को कर दे like. One two three go. Emotional हो रखे हैं एक फेस से वो रोने वाला।
देखिए, मैं तो ये कहूंगा कि ये भारत के इतिहास में एक बहुत ही बड़ा कदम है। ये इतना बड़ा कदम है कि भारत को जब इंडिपेंडेंस मिली थी, एक न्याय मिला था, फ्रीडम मिला था, उससे मैं इसको कंपेयर करूंगा।
ग्यारह दिनों से अपने व्रत के जरिए एक तपस्वी की भांति।
मैं इसको कंपेयर करूंगा पाकिस्तान के साथ जो युद्ध हुए वो भी इस, इससे इससे बहुत छोटे हैं।
इमोशनल।
ये एक हिस्टोरिकल सिविलाइजेशनल विक्ट्री तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन जो श्री प्रभु राम का एक एग्जाइल है, एक पाँच सौ साल का वनवास है, उसका अंत हुआ है।
पाँच सौ साल से संघर्ष, यस,
तो वहां पर भी जो इंडिया की का कल्चर और इसकी जो हिस्ट्री है और फिर उसको वहां पे तालीमी अपने निसाब में शामिल किया जाना, वहां पर टेम्पल्स का, जो कि इससे अगर आप कुछ साल पहले चले जाएं तो ऐसा नहीं था वहां।
लेकिन हमेशा पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं या इंडिया के मुसलमान हैं, मुगलों को हीरो समझते हैं, जबकि हिंदू उनको जीरो समझते हैं।
इन्वेडर थे, आए, जुल्म किया, बहुत जुल्म किया उन्होंने, थोड़ा सा जुल्म नहीं किया, बहुत ज्यादा जुल्म किया। मैं एग्री करता हूँ, मेरे वो हीरो नहीं है, मेरे हीरो नहीं है। मैं इस पे पहले मैं करेक्शन कर दूं, मेरे हीरो नहीं है वो, यानी मेरी नजर में वो इन्वेडर थे इस लैंड।
ये एक बहुत बड़ा पिलग्रिमेज सेंटर बनेगा। मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में, भारत में ये एक सबसे बड़ा पिलग्रिमेज सेंटर बनेगा जिसमें लाखों श्रद्धालु आएंगे।
पिलग्रिमेज
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद।
जय हिंद।
Hindustan special में आपका स्वागत है दोस्तों।
है ना फोटो
लोगों का पाँच सौ वर्षों का आखिरकार इंतजार खत्म हो गया है। अयोध्या में बने Ram Mandhir में रामलला विराजमान हो गए हैं। Ram Mandhir की प्राण प्रतिष्ठा में दुनिया भर से बड़ी संख्या में लोग पहुंचे। इस दौरान पूरा देश जय श्री राम के नारों से गूंज उठा। वहीं प्राइम मिनिस्टर Modi सुनहरे कपड़े पहनकर रामलला के मंदिर पहुंचे। यह देखने लायक दृश्य था। Ram Mandhir में parvesh karte ही प्राइम मिनिस्टर Modi भावुक हो गए।
बहुत सुंदर बना हुआ अंदर से यार।
वह हाथ में छत्र और वस्त्र लिए हुए थे। इसे उन्होंने रामलला को अर्पित किया। इस दौरान दर्शक दीर्घा में बैठे साधु और संत काफी खुश और उत्साह से भरे हुए नजर आ रहे थे। पीछे बैठे वी I P अतिथि अपने मोबाइल फोन से इस मनमोहक दृश्य को कैद करते दिखे।
कैप कैच कैच
प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर प्रभु श्री राम स्वर्ण आभूषणों से लदे नजर आए। उनकी आभा देखते ही बन रही थी। गर्भगृह में प्राण प्रतिष्ठा के समय प्राइम मिनिस्टर Modi के अलावा आर एस एस प्रमुख मोहन भागवत भी मौजूद रहे। प्रधानमंत्री ने मंगल धुनों के बीच प्राण प्रतिष्ठा की। इस दौरान प्राइम मिनिस्टर Modi के अलावा सी एम योगी आदित्यनाथ और यू पी की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल मौजूद रही।
योगी आदित्यनाथ जी भी थे।
देखिए, मैं तो ये कहूंगा कि ये भारत के इतिहास में एक बहुत ही बड़ा कदम है।
ये इतना बड़ा कदम है कि भारत को जब इंडिपेंडेंस मिली थी, एक न्याय मिला था, फ्रीडम मिला था, उससे मैं इसको कंपेयर करूंगा। मैं इसको कंपेयर करूंगा पाकिस्तान के साथ जो युद्ध हुए वो भी इस इससे इससे बहुत छोटे हैं। ये एक हिस्टोरिकल सिविलाइजेशनल विक्ट्री तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन जो श्री प्रभु राम का एक एग्जाइल है, एक पाँच सौ साल का वनवास है, उसका अंत हुआ है।
कितने लब, कितने लंबे टाइम तक चला है,
तो मुझे ये लगता है कि लाखों हिंदुओं की श्रद्धा श्रद्धा का ये मुद्दा रहा कई सालों तक, और कई सालों से हिंदुओं को ऐसा भी लगा कि शायद ये दुनिया इसको बुला दे, लीगल सिस्टम इसको बुला दे, और जो पॉलिटिशियन भी हैं इसको बुला दे और हमको न्याय मिले ही नहीं।
नहीं होने दिया हमने।
लेकिन कई सालों तक खुद हम कहते हैं, क्योंकि एक भारत के न्याय में, न्यायपालिका में एक चीज होती है जिसे कहते हैं जूरिस्टिक पर्सन, और श्री रामलला जो श्री राम है उन्होंने खुद जो है ये केस लड़ा है, तो उनके रिप्रेजेंटेटिव वी एच पी और बाकी हिंदू ऑर्गेनाइजेशंस हो सकती हैं, लेकिन श्री राम ने खुद ये लड़ा है और खुद न्याय जो है उनको मिला है। तो तैयारियां तो बहुत ज्यादा हो रही हैं यहाँ पर।
मिला है, बिल्कुल मिला है
प्रधानमंत्री मोदी का भी आपने भाषण सुना होगा, लाखों श्रद्धालु और जो हिंदू भक्त हैं वो दुनिया भर से अयोध्या पहुंच रहे हैं।
दुनिया भर से।
अयोध्या बहुत बड़ा एक पिलग्रिमेज सेंटर रहा है बड़े सालों से, लेकिन वहां पर इजाजत नहीं थी किसी को अंदर जाने की, क्योंकि एक सबजुडिस मैटर था। और डेवलपमेंट भी अनफॉर्चुनेटली कई सालों से अयोध्या में नहीं हुई। मैं दो बार
प्रॉपर्टी रेट कितने बढ़
हम्म।
अयोध्या गया हूँ पिछले दस सालों में, लेकिन एक दिल को ठेस पहुंचती थी जब भी वहां जाते थे, क्योंकि गली कूचों से आप जाते थे, एक नॉर्मल एक rural, semi rural, semi urban वहां पर लाइफस्टाइल था, कुछ ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हुई थी, एयरपोर्ट नहीं था, रेलवे
गए हैं वहां पर यार, अब तो काया पलट गई है। अब
और
स्टेशन था लेकिन बहुत ही
तो
अब देखो भाई, अब क्या नहीं है वहां पे।
बुरी हालत में, होटल ज्यादा नहीं थे।
हम्म।
तो मुझे लगता है अब जो ये श्री राम जन्मभूमि मंदिर वहां पर बना है अयोध्या में, ये एक बहुत बड़ा पिलग्रिमेज सेंटर बनेगा। मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में, भारत में ये एक सबसे बड़ा पिलग्रिमेज सेंटर बनेगा जिसमें लाखों श्रद्धालु आएंगे, और ये एक पिलग्रिमेज टूरिज्म के तौर पे भी आएगा जो अयोध्या की, उत्तर प्रदेश की और भारत की इकोनॉमी में भी बहुत ज्यादा मदद करेगा, क्योंकि दुनिया भर से
लगभग पच्चीस हजार करोड़ टैक्स आएगा सालाना। टूरिज्म बहुत, कितना तो रोजगार आएगा इससे।
हम्म।
जो सैलानी हैं, टूरिस्ट हैं और जो पिलग्रिमेज भी करना चाहते हैं, वो जरूर चाहेंगे ये देखना कि अयोध्या में क्या है, श्री राम लल्ला की जो मूर्ति है, आइडल है, उनको वहां पर देखना, निहारना, उनको पूजा करना, तो बहुत ही ऐतिहासिक है। प्रधानमंत्री मोदी ने खुद जो एक प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के लिए एक बहुत रिगरस शेड्यूल, डिसिप्लिन शेड्यूल रखा है कई दिनों तक। वो फास्ट भी कर रहे हैं। वो पूरे भारतवर्ष में अलग अलग मंदिर, तमिलनाडु हो या बाकी जगहें हैं, वहां पर जा रहे हैं, वहां पर सफाई कर रहे हैं, आराधना कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही ऐतिहासिक फैसला है और कई सौ सालों तक जो है इसकी गुनगुनाहट, इसकी वाइब्रेशंस चलती रहेंगी।
फ्यूचर जनरेशन समझेगी,
आज गार्डियन जो कि ब्रिटिश एक पेपर है, उन्होंने भी लिखा है और न्यूयॉर्क पोस्ट ने भी लिखा है कि वहां से मुगलों की हिस्ट्री को निकाला जा रहा है। मैं मैं ठीक है, निकालना चाहिए उनको, मैं समझता हूँ। माइनॉरिटी थी, इन्वेडर थे, आए, जुल्म किया, बहुत जुल्म किया उन्होंने, थोड़ा सा जुल्म नहीं किया, बहुत ज्यादा जुल्म किया, मैं एग्री करता हूँ। मेरे वो हीरो नहीं है, मेरे हीरो नहीं है। मैं इस पे पहले मैं करेक्शन कर दूं, मेरे हीरो नहीं है वो,
किसी के भी हीरो नहीं है।
हम्म।
मेरी नजर में वो इन्वेडर थे इस लैंड। और जो भी इन्वेडर आता है जुल्म करता है, चाहे वो ब्रिटिश हो, चाहे ये हो, चाहे वो कोई भी इन्वेडर हो, वो आके ओप्रेस करता है।
हम्म।
वो इस तरह कोई इतनी आसान बात नहीं होती वो उससे डील करना, उन्होंने किया। बल्कि मैं आपको आज आरजू एक मैं बड़ी एक और बात बताना चाहूंगा, मैंने अक्सर लोगों को नहीं बताई। मैं भारत बड़ी दफा गया हूं, आज तक ताजमहल नहीं गया। मैं एक दफा सरकारी डेलीगेशन के साथ गया था, सारा डेलीगेशन चला गया था बस में बैठ के, मैंने नहीं, मैं एहतजाजन नहीं गया था। मुझे शाम को वो सारे अमेरिकन टेबल पर बैठे डिनर पे, उन्होंने पूछा कि बड़ी अनहोनी बात है कि इतनी seventh wonder on the planet,
गए हाँ। हम्म।
हम सब अमेरिका से आके बस में बैठ के तो आगरा गए थे, आज आप नहीं गए। मैंने कहा था मैं एहतजाज के साथ नहीं गया क्योंकि एक मुगल शहजादे ने भारत की गुर्बत का मजाक उड़ाया था और उसने इतना पैसा उस ताजमहल पे लगाया था कि उस उस बिल्डिंग के खर्चे के बाद इंडिया बिकेम इतना वीक हो चुका था, ब्रिटिश कॉलोनी बन गया।
हम्म।
और शहजादे का मजाक क्या था, कहते हैं उसने मोहब्बत की निशानी बनाई, साथ ही उसी मोहब्बत की छोटी बहन से शादी कर ली उसने।
हम्म, क्या निशानी, क्या
हाँ, ये मुझे बड़ा वो लगा, ये क्या होता?
और उसकी पता नहीं
निशानी?
सिंबल ऑफ लव बोलते हैं।
कितनी यार कितनी बीवी थी उसकी, वो पहली बीवी तो थी नहीं उसकी।
हम्म,
हाँ,
जी।
एक में देखे ना, क्या कहते हैं जी मोहब्बत की निशानी है, कौन सी मोहब्बत की निशानी यार?
सिंबल ऑफ लव क्यों बोलते हैं फिर उसे? तो ये बहुत सही बोला।
जूती का प्यार है वो।
हाँ,
बहुत बढ़िया बोला, बहुत सही बोला,
वो पहले किसी और की बीवी थी, फिर इसकी बीवी बनी, फिर इसके उसने मोहब्बत में गया, वो मर गई, एक इतनी बड़ी महंगी बिल्डिंग बना के उसकी बहन से शादी कर ली।
पहले किसी और की, हाँ।
बहुत सही बोला, बहुत सही बोला सर ने।
<laughs> ये नहीं, ये तो मुझे, ये मैंने खुद आज ध्यान दिया, ये नहीं पता था शादी कर ली, पर हाँ ये पता था कि और भी बीवी है और सब क्या है।
आज जो लास्ट में लाइन बोली ना, प्यार नहीं था, शो ऑफ था, दिखावा था, जबरदस्ती का।
नहीं, उसको ना सिंबल ऑफ लव लोग गिफ्ट करते हैं ताजमहल की, this is a symbol of love.
मैंने दिया तेरे को आज तक ताजमहल, बता।
नहीं, मैं वैसे बता रही हूँ।
मैं तो गलती से एक बार दिखा ले जाता हूँ, छुट्टी और पड़ गई उसकी। <laughs> मैंने कहा बढ़िया यार।
हाँ, मैंने आज तक नहीं। और हाँ, कोइंसिडेंस मानो चाहे कुछ मानो, हम लोग देखने जा रहे थे ताजमहल, रास्ते में पता चला बंद है, हम दर्शन कर, पहली बार मैंने जिंदगी में प्रेम मंदिर घूमी मैं।
हम्म, हम प्रेम मंदिर घूमे हम, वो कहते हैं ना कि भगवान वहां पर दर्शन करे, प्रेम मंदिर गए थे।
हाँ, हम पूरा कुछ तो था हाँ। और ये देखो, और हम निकल और हम गए इस उससे थे कि जाएंगे किसने, साढ़े सात आठ बजे के निकले कि देखने जाएंगे।
हाँ, प्रेम मंदिर घूमे हम, बहुत बड़े दर्शन हुए।
हम हाँ पूरा, और और भी दो तीन वहां पे घूमे, इतना सुंदर सारा।
लेकिन भाई मेरे मैं खुद इमोशनल हो गया जब मैंने मोदी जी को उस तरीके से देखा था ना, वो थोड़े से हो गए थे इमोशनल उस टाइम पर।
हाँ। हाँ।
और जब मैं यही चीज तो मैं कहता हूँ, एक लीडर वो होता है जिससे आप रिलेट कर पाते हो कि यार ये हमारे लिए खड़ा है, वो वो हम उनसे हैं, वो हमसे हैं, हमको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो हमारे हक के लिए अमेरिका तक से भिड़ जाते हैं। जब अमेरिका कहता है कि भैया रशिया रशिया से तेल नहीं लोगे तुम, सैंक्शन लगाते हैं बाहर, हम मैं अपने लोगों के लिए खड़ा हूँ, लीडर उन्होंने चुना है मुझे।
हम्म। लगाते रहो हाँ हाँ। हम्म।
और आज मतलब वो वनवासी कहेंगे भाई पाँच सौ साल का दोबारा से एक तरीके से जस्टिस प्रिवेल हुई है।
एक तरह से हाँ। हाँ। हम्म।
और आज भी अगर कोई झुटलाने की कोशिश करता है तो करते रहो, अब हमें कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ।
और भाई सच की जीत हुई है। और मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है उनको, उनकी पूजा भी इसलिए की जाती है क्योंकि उन्होंने लाइफ जीने का तरीका तक सिखाया है, सिद्धांत, मैनर्स जो होते हैं, चाहे वो एक वाइफ को लेके हो, चाहे वो एक ब्रदर को लेके हो, चाहे पेरेंट्स को लेके हो, हर एक चीज़।
सिखाया था हाँ। हम्म।
और आज पूरे देश में ना इससे बड़ा कोई वो नहीं, मैं कहूँगा कोई
भाई गली गली छोटे छोटे घर, ये छोटा मंदिर चाहे बड़ा मंदिर, छोटे घर बड़े घर, हर जगह सेलिब्रेशन चल।
सीरियसली मैं कह रहा हूं, जब आपका प्लान बन सके, मतलब भगदड़ में नहीं कहूंगा मैं, जरूरी है कि आज कल परसों महीने भर के अंदर ही जब आपका प्लान आराम से तसल्ली से पीस ऑफ माइंड के साथ जब आपको टाइम मिले, जरूर जाना, विजिट करना, फोटोज क्लिक कराना।
हाँ जरूर जाए। हाँ। हम्म।
हम जैसे जाएंगे तो हम कोशिश करेंगे व्लॉग बनाए वहां पर, आप लोगों से शेयर भी करेंगे। बाकी जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। लिख देना आपकी क्या फीलिंग्स है इस टाइम पर भाई, पूरे देश में एक अलग ही जश्न का माहौल है, तो जरूर कमेंट करके बताना, शेयर भी कर देना वीडियो को। Bye bye, take care.